नागपूर दिले में राम टेक श्री राम मंदिर में पुजा करने के बाद भगवान राम के चर्णों की पवित्र भूमी यहां से मातो श्री मुंबई तक हिंदु रक्षक उद्दो बाला साइब ठाकरे के समर्थन में और उनके साथ हुए अन्याये और राजय में तानाशाही के खिलाब महा भारत यत्रा नागपूर जिले के शियोशेणा के पता दिकारियों के साथ यत्रा का शुबारम नागपूर नरेश मुदो जी राजे भोसले के पुत्र जैसी है राजे भोसले ने भगवा धश पहरा कर की है नाकपूर जिले में राम ठेक श्री राम मंदिर में पूजा करने के बाद भगवान राम के चर्णों की पवित्र भूमी यहां से मातो श्री मुंबई तक हिंदू रक्षक उधवजी बाला साइब ठाकरे के समर्थन में उनके साथ हुए अन्याई और राज्जमे महा भारत यात्रा नाकपूर जिला शिवसिना के पदाधिकारियों के साथ यात्रा का शुभरम नाकपूर नरेश मुदोची राज भोसले के पूत्र जैसी राज भोसले ने भगवा ध्वज फैरा कर किया आपको बता दे कि युवा परिवर्तन के आवाज संगचन के संस्थापक अध्यक्ष निहाल पांड़े के नेत्रुत्व में महा भारत यात्रा रामटेक से मुंबे तक जा रही है महा भारत यात्रा जिस प्रकार महा भारत में कवरों ने पांड़ों का धोके से राज्य छीन के उनको वनवास भेजने का कटकारस्थान किया था उसी प्रकार महाराष्टर के कुरुक्षित्र मैदान में उद्धो बाड़ासाइब ठाकरे इनके साथ में अली बाबा 44 की सेना ने कटकारस्थान रचके उनको वनवास भेजने का पूरा-पूरा प्लान महाराष्टर के शकुनी मामा के साथ मिलके बनाया था पर जो संगर्ष का वार्षा हिंदू रुदे समराड बाड़ासाइब ठाकरे ने उद्धो जी को दिया है तमाम हिंदूों के सपोर्ट से और तमाम सर्वसामन्य जनता के सपोर्ट से उद्धो जी अनेक आववाहन को सामने जाते हुए हर चुनवतियोग पे मात कर रहे है आप जैसे देख रहे हो कि एडी की कारवाई लगातार महाराष्टर में हो रही है वाशिंग पावडर निर्मा ये प्रचलित हुआ है कई बीजेपी के आमदार खुद बोल चुके है कि एडी के दाग और धब्बे सोच्छ करना है तो वाशिंग पावडर निर्मा पाल्टी में आ जाओ तो ये सब हुकुम शाही महाराष्टर में चल रही है ये चत्रपती शिवाजी महाराष्टर है दिल्ली के तक्त के सामने आश तक जुका नहीं इसलिए मुगल और निजाम उनके हमेशा शत्रूर है उसी प्रकार उद्दोव बाड़ा साहब ठाक रहे ये दिल्ली के तक्त के सामने कभी भी जुके नहीं इसलिए ये मुगल और निजाम रूपी ताना शाह सरकार जो बैठी है वो उनसे दुश्मनी निकाल रही है और हम चत्रपती शिवाजी महराज के सैनिक है हम उद्धव साहब के साथ में खड़े रहने के लिए आज राम मंदिर राम टेक से ये यात्रा महाभारत यात्रा हमने के दिन मातोश्री पे लिजा के हम देने वाले है और दो तरीके के हिंदुत्व महराष्ट्र में और देश में चल रहे है एक सत्ताधारी पाल्टी का हिंदुत्व है जिसमें है कि मूमे राम आमदारों का दाम और ठेकेदारों के लिए काम और दूसरा उद्धव जी का हिं दूत्वम आने है मनून आमी रामाचा जंडा घ्यून है महाभारत यात्रा है जंते ची यात्रा है अनेक हिंदुन ना अजून तमा मन्याचे विरुधत लणना रे लोकान ना अवान करत एक हजार किलोमीटर चा संगर्श में प्रवास करत आमी उद्धो साहिबा परंद जान कि आये तुम्ही संगर्श करा है आमी संगना रहो इतका संगना थाटी है महाभारत यात्रा है महाराष्ट्रा मदे जा जा युवा कानना असा वट्टा है कि आमचे उद्धो साहिबन सो वर अन्या जलेला है अनि ते स्वता हुन स्वख खुशी हुन तैननी हा परियास उचला कि ताही आमी असा सा करो तो कि तिक दूसा पसुन तैन सो नियोजन चलुए अनि अशे जर्म राज्यातली प्रतिक युवान ना वट्लो कि हिंदूत्व खर हिंदूत्व काया है अनि हिंदूत्व जे ओखला लगले तर मला वट्टे अशे युवा जर अपले महाराष्ट्र मदे पूडाले तर नकित हिंदूत्वाचा विजे होई अनि उद्धो सबांचे पाटिशी आमचे है युवा क्रांती चे आमचे है निहाल पांडे जी है सदेव संगटने मदे रहून युवान सटी महिलान सटी प्रत्ते की विंग सटी ते सदेव कारे रह तस ताथ आमी पूर्ण शुव से ना महिला अगाडी सर्व युवा से ना पसन सर्व आमी तैंचा समर्तन अरता जीते आले लो आए और तैंचा या महाभरत यत्रेल आमी आजीते समर्तन देता हूँ युवा को बरदास नहीं होता क्योंकि युवा खाली हाते उसे काम नहीं है और भारती जनता पार्टी की नीतियों के खिलाब यह युवा की बुलंद आवाज है यह सिर्व उद्दो जी को समर्तन नहीं है यह उसकी अपना आग बबुलापन है जो युवा तडप रहा है विदर्व का तो विदर्व का युवा उद्दो जी के साथ यह संपूर्ण तक्तो ताज दिल्ली के तक्तो ताज को दिखाना चाहते हैं और इस युवा की इस क्रांती में निहाल पांडे जी के साथ और निहाल पांडे जैसे अनेक लागों युवाओं के साथ शिवशेना खंबीर बने कडिये नाकपुर में हम ये जो युद्धो जी की समर्तन में भगवान श्री प्रभूशी राम चंदर जी का राम टेक्ट से आशिरवाद लेकर मातोशी तक की महाभारत यात्रा रखी गे उसमें नाकपुर शहर शीवशानाई के दरफ से हमारा पूरा और हर जिले में इन विसे नियूस के लिए केमरे परसन राजकुमार महुड के साथ रुपा पंडित के रिपोर्ट